Hello जहन दोस्तों आज हम लोग सीतते हैं 180 माइनस थीटा और 180 पिलस थीटा के फार्मूले तो यह जो चतुर्थांस है इसमें फर्स्ट में आपको बताया था यहां पे होते हैं 90 माइनस थीटा इसमें होता है 180 माइनस थीटा और दूसरा कौनसा 90 प्लस थीटा ठीक है इसमें 180 प्लस थीटा और 270 माइनस थीटा और फॉर्थ में क्या बताया था 270 प्लस थीटा 270 प्लस थीटा और 360 माइनस थीटा 360 प्लस के लिए क्या होता है फिर ये रोटेट करके फर्स्ट में आ जाता है तो सबसे पहले हमने आपको बताया था साइन थीटा, कोस थीटा, टैन थीटा, कोट थीटा, सेख थीटा और कोसेख थीटा जो चैन्ज होने वाले थे वो ये आपस में चैन्ज होते हैं, साइन कोस में, टैन कोट में, सेख कोसेख में, और कोसेख सेख में, कोट टैन में, और कोस साइन में, ये आपस में इंटर चैन्ज होते हैं इसमें आपको क्या बताया था after school to college ठीक है यानि कि इसमें तो आल हो गए और इसमें sin theta और इसका opposite cosec theta ठीक है इसमें tan theta और इसका opposite सेख theta ठीक है अभी हम लोग सबसे पहले जानते हैं बनेट्टी माइनस theta के बनेट्टी माइनस theta सबसे पहले लेते हैं अच्छा आपको एक बात और वक्तियाद रखना है बनेट्टी माइनस और बनेट्टी प्लस किसमें हैं दोनों even है तो even है यह आपस में क्या होंगे चैंज नहीं होंगे चैंज नहीं होंगे यानिकि बनेट्टी वाले और 360 वाले चैंज नहीं होते हैं तो यह आपको याद रखना है नो चैंज झाल है ठीक है इसमें आपको याद रखना है नो चैंज ठीक है तो नो चैंज तो सबसे पहले हम देखते हैं 180 माइनस के यानिकी साइन 180 माइनस थीटा साइन 180 माइनस थीटा अब हमें देखना है सबसे पहले एंगल हमारा किसमे है तो एंगल किसमें पहुंचाई है रहे यानि की जो है पोई रहेगा Ġीक है अब कोस का देखते हैं कोस बनेट सीटा सेम टू सेम 142 चैंड में है है और कोस कोस सेकंड में नहीं है क्योंकि इसमें साइन और कोश एक है नहीं है इसलिए मायनस ठीटा और कोस सी रहेगा और यह क्या हो गया को सीटा canoe Gray सिर्फ साइन और कोसेग होता है तो यसमें नहीं है इसलिए क्या लेगा इसलिये सबक्राइब लगेगा माइनस ठीक है इसलिए लगेगा माइनस और चैन्ज होलाने बनेक्टी वाले तो क्या रहेगा देनधी ठीक बिझा स arena है कोट है कोट है बनेक्टी मायनस थीुकर ठीक है सेगन में पहुंचा, कोट नहीं है, नहीं है, इसलिए माइनस और चेंज होता नहीं है, तो क्या रहेगा, कोट थीटा ही रहेगा, ठीक है, नेक्स्ट, सेग बनेटी माइनस थीटा, सेग बनेटी माइनस थीटा, यानि कि बनेटी माइनस किसमें पहुंचा, सेगन में, और होते नहीं 10 alc heights को बी कोशेख कोशेख बनेट टी मैनस धीटर कोशेख बनती माइनस सेकिंड में में पहुंचा कोशेख है है तो प्लस करहेगा और हमदोंते नहीं अपकोशेख का कोशेख थीटाइग अभी बनेटी माइनस वाले सारे फिनस हो गया अभी हम लोग जानते हैं 180 पिलस के ठीक है 180 पिलस थीटा आजायए साइन 180 पिलस थीटा अभी देखो 180 फिलस हमें एंगल देखना है सबसे पहले एंगल हमारा 180 प्लस किसमें है, थर्ड में है, तो थर्ड में है, ठीक है, और साइन, थर्ड में देखो साइन है, साइन नहीं है, इसमें 10 और कोट होते हैं, तो 10 और कोट हैं इसमें, तो साइन नहीं है, इसलिए माइनस और 180 वाले चैंज नहीं होते हैं, तो साइन थीटा ही रहेगा, ठीक ह next cos 180 plus theta 180 plus theta third में पहुचा third में cos नहीं है क्योंकि 10 और quote है इसलिए minus और 180 वाले change नहीं होते हैं तो cos theta ही रहेगा next 10 10 180 plus theta 180 plus third में 10 है इसमें है तो positive और change होते नहीं है तो 10 का 10 ही रहेगा 10 theta ठीक है next coat 180 plus theta 180 plus third में पहुचा 180 plus किसमें है third में coat भी है तो इसलिए plus का रहेगा change होता नहीं है तो coat theta ही रहेगा ठीक है अभी 180 plus theta 180 180 plus third में पहुचा third में सेख नहीं है सेख नहीं है इसलिए minus और 180 वाले change नहीं होते हैं यानिकी सेख का सेख थीटा ही रहेगा अच्छा नहीं है तो इसलिए नहीं है इसलिए minus और change होता नहीं है इसलिए को सेख थीटा ठीक है उम्मीद करता हूं आप लोगों के समझ में आया होगा अच्छा लगा हो तो लाइक करें आख की नेक्स्ट पार्ट में देखने के रिए थेंक्यों अटेट के रहेगा है य